हेलो एवरिवान आज मैं आपको चंदिगड में पंजाव उनिवस्टी लेकर आई हूँ अभी रात के साथ साढ़े साथ का टाइम है हम किसी काम से निकले थे तो लेट होगे तो हमने आज खाना पंजाव उनिवस्टी में ही खाना है डिनर यहीं पर करना है तो मैं आपको दिखाती हूँ कि रात के टाइम पंजाव उनिवस्टी देखने में कैसी लगती है यहां के रेट बहुत ही रिजनेवल होते हैं और कोई भी आउटसाइडर यहां पर आकर खाना खा सकता है तो यह सारा एरिया पंजाव उनिवस्टी का है किसी दिन में आपको दिन के टाइम भी दिखाऊंगी कि पंजाव उनिवस्टी दिन के टाइम कैसी लगती है अभी थोड़ा अंदेरा साज हो गया है तो यह administrative block है जो अभी पूलतरा से आपको दिखाई भी नहीं दे रहा होगा तो किसी दिन में आपको दिन के टाइम भी पंजाब उनिवस्टी का सीन दिखाऊंगी कि कैसी दिन के टाइम पंजाब उनिवस्टी लगती है तो अभी हम उनिवस्टी के अंदर बनी हुई एक मिन्नी मार्किट में पहुँच गए है जो भी बच्चे उनिवस्टी के अंदर होस्टल में रहते हैं तो उनको उनकी जरूरत की हर चीज उनिवस्टी के अंदर ही बनी मार्किट में मिल जाती है तो यहाँ पर सारी शॉप्स हैं स्वीज शॉप भी है, टैमिस शॉप भी है गार्मेंट्स की भी है और रेस्टोरेंट तक भी है तो उनको बाहर जाकर कोई चीज डूनने की जुरूरत भी पड़ती है उनको सारी विक्वार्मेंट युनिवरस्टी के अंदर ही पूरी हो जाती है और ये बिल्डिंग है लाइब्रेरी तो अभी रात के आठ बजे है और सारे स्टूडेंट्स लाइब्रेरी के अंदर बैठ कर पढ़ रहे हैं और ये पूरी की पूरी भरी हुई है क्योंकि आउटसाइडर को अंदर जाकर कोई पिक क्लिक नहीं करने देते तो मैं बाहर से ही इसका सीन ले रही हूँ है कंटीन के पास तो आप रोनक देख सकते हैं कोई खाना खाने आ रहा है और कोई खाकर जा रहा है यहां पर खाने की आठ से दस शोप्स ऐसी हैं जहां पर आपको हर एक चिस मिल जाएगी चाहे वो शेक्स हो आईस क्रीम हो लसी हो नूडल्स पाव भाजी राजमा चावल बडूरे छोड़ ले आपको हरे चीज जहां की स्पेशल थाली भी है आपको फास्ट फूड भी मिलेगा और आपको पंजाबी खाना भी मिल जाएगा सब चीज जहां पर अवेलेबल होती है और रेट भी रिजनेबल होती है क्योंकि जादा तर जहां पर स्टूडेंट्स खाना खाते हैं तो उन्हीं के इसाब से रेट भी रिजनेबल होते हैं तो हम भी कभी कबार यहां पर आकर दिनर कर लगते हैं तो अभी हम भी देखते हैं कि हम क्या ओडर करते हैं और यहां का खाना भी बहुत टेस्टी बनता है तो हम पर दो का खाना भी देखते हैं और हमने ओर्डर किया है एक प्लेट नूडल्स, एक प्लेट पॉभाजी, राजमा के साथ रोटी, और दो शेक ओर्डर की हैं, एक स्ट्रॉबरी शेक, एक चोकलेट शेक, और ये सारा खाना 200 रुपीज का है, और आप हम दिनर करते हैं, इन्वेस्टिक से बाहर घर की और जा अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपको पूरा चंदिगड घुमाने वाली हूँ, और आपके साथ चंदिगड के बहुत ही अच्छे वीडियो शेयर करने वाली हूँ, तो जल्दी से सब्सक्रा झाल